नमस्कार कविता कारवां का जो देश द्यापी अध्यान आदरीने सुभाज रावज जी द्वारा प्राधम किया गया था इस अभ्यान के लिए उनको बहुत-बहुत साथुबाद आज मैं महाकवी तुछिदास जी के कवितावली के बालकांद की कुछ पद रस्तुत्य रामु उसके राम जी के बाल सौनले रखी बाल चबिया महाकवी तुछिदास जी ने अद्वुत प्रूप से बढ़नित की हैं तो लीजिए अवा धेस के द्वारे सकारे गई सुत गोद के भूपत लेनिक से अवा लोकि हों सोच भी मोचन को ठग सी रही जे न ठगे धिक से तुलसी मन रंजन रंजित यंजन नेन सुखन जन जातक से सजनी ससी में समसील उभे नवनील सरोर असे बिक से पगनुपुर ओ पहुची करकन जनी मन जुबनी मनी माल हिये नवनील कलेवर पीत जगा जलकें पुलकें मिर्प गोद लिये अरदिंद सोनन रूप मरंद अनंदित लोचन भिंग पिये मन मोन बस्यो असबालक जो तुलसी जग में फल कौन जिये तन की दुति श्याम सरो रूह लोचन खंज की मन जुलता ही हरे अति सुंगर सोहत धूरी भरे छबी भूरी अनंग की दूरी दरे दम के ददिया दुति दामिन जो किल के कलवाल बिमोद करे अवधेस के बालक चार सदा तुलसी मन मंदिर में भिहरे कब हूँ ससिमानत आर करे कब हूँ प्रति बिंब निखार दरे कब हूँ करताल बजाई के नाचत मात सबे मन मौद बरे कब हूँ रिसी आई कहे हट के पुनिलेत सोई जीलाग अरे अवधेस के बालक चार सदा तुलसी मन मंदिर में भिहरे बरदंत की पंगत कुंद कली अधरादर पल्लव खोलन की चपला चमके घन बीच जगे छबि मोतिन माल अमोलन की घुंगराज लटे लटके मुगव पर कुंदल लोल कपोलन की निवच्छावरी प्रान करें तुलसी बली जाओ लला इन भोलन की पद कंजन मंज बनी पनही धन ये सर पंकज पान लिए लरिका संग खेलत डोलत हैं सर यू तट चौहट हाट ये तुलसी असबाल के सुनई में हो कहा जब जोग समाद करें नर्वे खरसू करस्वान समान कहो जग में फल कौन जिए सर यू बरती रही तीर फिरे रग बीर सखा अर बीर सवे धंगी कर तीर निसंग कसें कट पीत दुकूल नवीन फवे तुलसीत यो सरलावनिता दस चार नो तीन यकीस सबे मति भारति पंग भई जो निहारी विचार फिरे उपमान पवे धन्यवाद यद्यवाद